नमस्कार, अगर आपका sim card lock नहीं है तो सबसे पहले आप अपने sim Card को लॉक रखिए। अगर आप लॉक नहीं रखते हैं तो आप भविष्य में साइबर ठगी के शिकार हो सकते हैं। होता क्या है कि जैसे आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके आधार कार्ड से अटैच है, आपका मोबाइल नंबर आपके पैन कार्ड से अटैच है, आपके बैंक अकाउंट से अटैच है, तो जितने भी ओटीपी होते हैं सारे आपके मोबाइल पे ही आते हैं। तो ऐसे में होता है क्या है कि मान लीजिए अगर किसी ने आपके सिम को चुरा लिया या कहीं सिम खो गया, तो सबसे पहले क्या होता है कि आपके सिम को लेके किसी ने अपने मोबाइल में डाल के पेटीएम, गूगल पे, फोन पे डाउनलोड करके आपके बैंक अकाउंट को खाली कर सकता है। तो इनसे बचने के लिए आप अपने sim Card को लॉक रखिए, और ये बहुत जरूरी है लॉक रखना आज की डेट में। लॉक कैसे करते हैं इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस बता रहे हैं आपको। आपको सबसे पहले करना क्या है कि सेटिंग को आप खोल लीजिए। यहां से सेटिंग खुलने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो सिक्योरिटी में आ जाइएगा आप। जब सिक्योरिटी को खोलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे जो sim Card दिख रहा है, इस sim Card को आप खोल लीजिए। खोलने के बाद इसको आप ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पासवर्ड कह रहा है, पासवर्ड आप वही दीजिएगा जो आपको याद रहे, ताकि भविष्य में अगर आप भूल गए तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो हम यहाँ पे उदाहरण के लिए हम पासवर्ड दे देते हैं एक दो तीन चार, और यहाँ पे ओके कर देते हैं। ये क्या होगा कि अब आपका sim Card जो है लॉक हो गया। अब ऐसे में क्या होगा कि अगर किसी ने आपके sim Card को चुरा लिया और किसी दूसरे फोन पे आपके sim Card को डाला, तो ऑन होते ही सबसे पहले पासवर्ड मांगेगा, तभी sim Card lock खुलेगा, अन्यथा sim Card काम नहीं करेगा, वो ब्लॉक रहेगा। तो ऐसे में जो आपका अकाउंट है, आपका आधार कार्ड है, सब कुछ सेफ रहेंगे, आपका डाटा सेफ रहेगा। तो ये बहुत जरूरी है आपको sim Card lock रखना। अगर आप नहीं रखते हैं तो आप भविष्य में आप साइबर ठगी के शिकार हो सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, धन्यवाद।